दोस्तो अगर आपके पस यह बेल का गीगा मोडम है तो बहुत सिंपल है इसको लगाना दो मिनिट के अंदर आपका लग जाएगा पहले तो डब्बे से जैसी निकालोगे यह ग्रीन वाला प्लग पहले सी लगाओगा मोडम के अंदर मोडम को आप ऐसे बिठा दो और फिर य हिस्सा है यहां पर जाएगा पावर केबल तो सबसे पहले तो पावर केबल को सेट कर लेते हैं यह तयार कर लिया हमने यह वाला जो हिस्सा है यह जाएगा वहां पर मोडम पर यह चले गया ठीक है बहुत सिंपल है देखो ऐसे मोडम में डाल देना है और इसको डालने के ब दाल दोगे इसमें एक थोड़ा सा उठा हुआ हिस्सा है वो हमारी तरफ होना है जब डाल रहे हैं अगला है पावर केबल डाल दिया इसको कनेक्ट कर दिया फिर आप आजाओ डब्बे के अंदर ऐसे एक रहेगा से हेलो उस पर आपने अपने कैमरा से स्कैन करना है तो जैसी ये वाला मैं उसको सेलेक कर रहा हूँ और इसको सेलेक करने के बाद जो है मैं कर रहा हूँ ओके आपके पस अगर नहीं है तो आप जो है इस पर जाके चेक कर सकते हो क्या डीटेल है कैसे है पूरा इसमें समझा के रखा हूँ तीन आप्शन है और देखो मोडम जो है मेरा भी चालू होना शुरू हो गया वेलकम करीब 15 मिनिट लगेगा पूरा सेट अप के लिए आपका अगर किस्मत अच्छा है तो शाद जल्दी भी सेट अप हो जाए पर थोड़ा धैरे रखना आराम से 10-15 मिनिट लगेगा सेट अप होने के लिए वेलकम बोलेगा फिर अपना जो है फलान डिमकान जो भी है एक एक करके आएगा तो बस आप जो है वेट करना जब तक पूरा सेट अप नहीं होता है एक बार सेट अप हो जाएगा तो आपको जो है ये वेलकम ये जो भी है ये सब गायव हो जाएगा और फिर लाइट ब्लिंक करना शुरू करेगा और आपको दिखाएगा ओके मैं आपको थोड़ा आगी चलके दिखाता हूँ यह देखो लोडिंग चार्जमेंट और फिर थोड़ी दिर के बाद ऐसे लाइट ब्लिंक होना शुरू होगा जब यह पूरी तरह के सेटप हो जाएगा तो आपने आपके जो मोडम के पीछे पासवर्ड दिया है और पासवर्ड आपने आपके वाइफाई में डालना है सिंपल है आप जो है जाओगे यह वाला पासवर्ड जो है आप डालोगे आपके मोबाइल या जो भी डिवाइज है जहां पर आपको कनेक करना है